जेहंट तो आप सभी को पता है कि 22 तारिक को जो है वोल अक्ट्यूबर के महीने में 2021 को हिमाचल पषदी कर लग inacces को हिमाचल परदेश Great Reuters ईफिलरि को और हिमाचल परदेश की एक कता आर?'ve एक अपको ılbons यह Apollo क सीहिज़ घ्मिन नेफर कंडशी मिल्हें यहां से तो आईए वीडियो शुरू करते हैं रिपीटिड कोशन से सारे के सारे इंपोर्टन हैं आपको जाए वो क्विक रिविजन करोंगा मैं यहां से वीडियो को अन्त तक देखिएगा 30 कोशन होंगे और 30 कोशन को जाएव आपने एक एक करके जाएव सौल करना है विल्कुल जाएव ग्रैस पर लेना है यह आपको जाएव हिमाचत प्रदेश निवर्स्टी के जो पंचाय सग्रेटर का पेपर होगा उसमें जाएव काफी लाब दाख रेने वाले हैं तो वीडियो को लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा सब्सक्राइब कीज़ेगा जिके ट्रिक एप को डाउनलोड कीजिए लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आवांस डाउनलोड कर सकते हैं जैको आपने इमेल या फिर अपने मुबाइल नंबर के थ्रू जाएव जिके ट्रिक एप के अंदर जाएव लॉग इन करना ह इचे स्टोर सक्षन पर जाना है उस पर किलिक कीजए वाहां पर आपको इंडिया में ओ लाब दाय करेंगे आप इसकी परचेज कर सकते हो जबाइं टिके तो आप इसको परचेश कर सकते हैं ज्यादा प्राइज नहीं है तो 20 रुपीज घास पास जई इसका प्राइज वहाँ पर प्रिवेस प्रिवेस जो मेरी मेंत की जो पीडिएफ वह भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी ठीक है तो आभी चलते हैं शुरू करते हैं कुछ रिपीटिड कोशन से हैं वहँं देखुए तो फर्स प्रेजदेंट आपापके इंडियां के अब देखिएगे जो प्र्रेजेंट में प्रेयों इपयाँ जी रामनात कोई जी याद रखना को प्रेजेंट में प्रेजेंट हैं रामनात कोई जी और ₩ की इन in Grandma च्रहें है भारत में तो 14 सितंबर को जो है वो हम हिंदी दिवस की रूप में मनाते हैं याद रखना है आपको आप देखो 14 सितंबर 1299 को हिंदी की जो लिपी है देवनागरी उसको जो है वो दर्जा दिया गया था हिंदी की लिपी का और 343 से 351 के बीच इसमें आप का भाशाओं का उलेख की आ गया है ठीक है और आठ्वी अनुसूची में बाइस भाषाओं का उलेक जह हो बताया गया है यह आपको याद रखना है तो हिंदी दिवस हम 14 सितंबर को बनाते हैं जो डिसकावरी आफ इंडिया बुक है वो किसके दोला लेकी गई वो पंडित जोहलाल नहरू जी दोला जोला लेकी गई और यह हमारे देश के फर्स्ट प्राइम निस्टर है फर्स्ट प्राइम निस्टर आफ इंडिया पंडित जोहलाल नहरू 47th दालावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा और 2018 का जो अमिताब बच्चन जी को दिया गया है 2017 का विनोज घना जी को दिया गया है यह आपको याद रखना है, और दाज साइब के पुरुषकर हम कब से दे रहे हैं, हिंदी फिलम सिनेमा को, 1969 से, यह आपको याद रखना है, आप देखो, who is the governor of Reserve Bank of India, Reserve Bank of India के जह हो कौन गवरनर है इस वक्त, तो शक्तिकांता दाज जह हो इस वक्त जह हो गवरनर है, देखो Reserve बैंक आफ इंडिया में एक Verein होते हैं और चार उसके डिप्ति कोवथ के नाम बें लिख लिए एंपचीजर राजेश्वर राओ और टी रभीशंकर यह चारा उस माइक आट रबी आई होता है ठीक है याद रखने है आपको तो प्रेज़ेंट कौन है युनाटेट स्टेट सॉफ अमेरिका के वो है जोब आइडिन इससे पहले कौन थे डोनाल्ड ट्रम्प और उनसे पहले कौन थे बराक उबामा यापको याद रखना है तो प्रेज़ेंट में जोब आइडिन जा है वो युनाटेट स्टेट सॉफ अमेरिका के जो है वो प्रेज़ेंट है रश्या के प्रेज़ेंट कौन है वलादिमिर पुतीन चाइना के प्रेज़ेंट कौन है जी जिन पिंग ये आपको याद रखना है और जापान के प्राइम निस्टर कौन है पूमियो किशिदा ये आपको याद रहना है आप देखो देमोनेटाइजेशन और इंडियन करेंसी और रुपीज फाइव हंडर और वन थाउजन वा अनूंस भाइप प्यमोनेटाइजेशन हुआ था पांसो और हजार रुपे का वो कब हुआ था आज नमबर 2016 को जैवो हुआ था ये भी आपको याद रहना है यूपी स्टेट के जैवो चीफ मिनिस्टर कौन है वो है योगी अधित्यनाजी योगी अधित्यनाजी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी है कुछ कुछ नए मुख्यमंतरी आपको याद रखना है हिमाचर परदेश के मुख्यमंतरी कौन है सबसे पहले तो याद रखना है जैराम ठाकुर जी है हर्याना के मुख्यमंतरी कौन है मनोहर लाल खट्टर जी है उत्राखन के मुख्यमंतरी कौन है पुशकर सिंग धामी है करनाटका के मुखे मंतरी कोन है बासवराज बोमई जो नए नए है और पंजाब के मुखे मंतरी कोन है चरणजीत सिंग चन्नी ये आपको याद रखना है मदेपरदेश के मुखे मंतरी कोन है शिवराज सिंग चोहान ये भी आपको याद रखना है तो कुछ नए-नए मुख्यमंत्री जो बने हैं उनके नाम आपको याद रखना है उरिसा के मुख्यमंत्री नवीन पतनायक है ये भी आपको याद रखना है इंडिया की ओफिशल लेंग्वेज कौन सी है तो हिंडी जो है वो official language है हिंडिया की राज भाशा इसको बोले लाता है राज काज की भाशा और इसे अपनाया कब गया था? उनीस सो उनीनिचास में 14 सितंबर उनीस सो उनीनिचास को याद रखना आपको विर इस लाल किला लोकेटर जो लाल किला है वो कहाँ पर है तो दिल्ली में आपका लाल किला है और यहीं से जो है वो 15 अगस्त विजयो परदान मंतिर नरेंदर मोदी जो है वो भाशन देते हैं ये आपको याद रखना है नेक्स देखो हिमाचर परदेश केम इन फूल स्टेट हुड हिमाचर परदेश को पुर्ण राचे देकर दरजा के तब क्या गया था वो 25 जनवरी 1970 को दिया गया था याद रखना आपका और अठारवा राज्ये बना था इस तिन ठीक है मंडी सिटी जो है आपकी किस नदिये किनारे पर बसी हुए है तो ब्यास नदिये किनारे पर बसी हुई है यह आपको याद रखना है तो ब्यास नदिये आपके रोहतांग दरा से ब्यास कुंड से जहाओ निकलती है यह आपको याद रखना है आप देखो फर्स्ट चीफ निसर ओफ हिमाचर परदेश वाज डॉक्टर वाइस परमार जायो फर्स्ट प्राइम निसर हिमाचर परदेश के और देखो रामला छाकूर जी जो है वो सैकिंड है उसके बाद आपके जैवाव शानतकुमार जी बने थे उसके बाद वीरबदर सिंग जी बने थे उसके बाद फिर शानतकुमार जी बने थे फिर आपके प्रेम कुमार धुमल जी बने थे फिर आपके वीरबदर जी बने थे ठीक है फिर आपके दुबारा प्रेम कुमार धुमल जी बने थे फिर आपके वीरबदर जी फिर आपके अ लार्जेस सिटी कौन सी है तो याद रखना को उस्यमिला के सिपिटे ला याद रखना को तो खेया वह दो पर्देश की COB की के सबसे बड़ कांगडा है यह आपको याद रहना है पंदरवा कोशन देखिए इन विच पार्ट आफ हिमाचर परदेश लार्ज पॉपलेशन ऑफ बुद्धिस्ट हिमाचर परदेश के किस पार्ट में ज़ह हो सबसे ज़ादा जनसंग के रहती है वह बुद्धिस्ट की रहती है तो जो Headquarter है वो केलोंग है और यहाँ पर देखो सूरस्ताल जहील है और चंदर्ताल जहील है यहाँ पर है यह आपको याद रखना है महमूद गजनवी अटैक डू आं कांगलाफोर्ट जो महमूद गजनवी था उस ने अटैक कब किया था कांगला फोर्ट पे एकजार नो इस्वी में और एकजार पच्छिस इस्वी में इसने जो है सोमनाथ मंदिर पे गुजराच के सोमनाथ मंदिर पे अटैक किया था ये आपको याद रखना है एक्जाम पॉइंट ओफियू से इंपोर्टन है हिमाचर परदेश को कब केंदर शासित परदेश डिकलियर किया गया था 1956 में केंदर शासित परदेश डिकलियर किया था सिंबल वारा नेशर पार जो है वो कहां पर है तो सिंबल वारा नेशर पार जो है आपका हिमाचर परदेश में है आप देखो ये आपको याद रखना है पांच नेशर पार्ख है ग्रेट इमालियन है पिन वैली है इंदर किला है खीर गंगा और सिंबल वड़ा है ग्रेट इमालियन आपका कुलू में है इंदर किला आपका कुलू में है खीर गंगा भी आपका कुलू में है पिन वैली आपका लाहोस प प्रदेश चंदरदर्श शर्मा गुलोरी आपके जोए वह फेमस सिंदी राइड हैं इमाचर प्रदेश से यह आपको याद रहना है आगे देखिए वेस्ट हैड ऑफिस ऑफ एच्पी प्सी एच्पी प्रदेश पबलिक सिर्वेशन का हैड़कॉर्टर कहां पर है आपका श मिशाला में है यह आपको याद रखना है आप देखिए और विच रिवर भाग्रा डैम प्रोजेक्ट इस लोकेट जो भाग्रा डैम प्रोजेक्ट है आपका सतलुज रिवर पर है नात्पा जाकरे बिज्या आपका सतलुज रिवर पर है यह आपको याद रखना है इन वि पुछी को तो चंबा में है ठीक है याद रखना आपको दा स्टेट हुड़ डे ऑफ हिमाचार परदेश इस तो स्टेट हुड़ डे जो हमारा हिमाचार परदेश का 25 जनवर युका आता है आप देखो दे लॉंगेस्ट ट्रिवर ऑफ हिमाचार परदेश इस सत्रोज दी था कि मरने के बाद पूछा गया है उनके बाद जो है नया चीफ मिनिश्टर कौन बना था तो याद रखना है आपको पलानी स्वामी जो है उनके बाद जो है वो बने थे लेकिन अगर करंट में पूछा गया परदेट में कौन है तमिलनाडो के चीफ मिनिश्टर आपक निर्मला सितनारमन जी है विच हिंदी फिल्म वाइस बिन अवाड़ेड 62nd Film Fair Award 62nd Film Fair Award जो है वो किस हिंदी फिल्म को मिला था तो आपका दंगल को मिला था अब देखो जो 2021 में मिला है वो मुवी को थपड को मिला है याद रखना और 2020 में जो है सुपर 30 को मिला था रिदी कोशन की मुवी को याद रखना है जो लेजेंडरी एक्टर है ओमपुरी पास्ट अवे इन इयर जो लेजेंडरी एक्टर है ओमपुरी वो कब मरे थे वो 2017 में मरे थे आप देखिए कुछ एक्टर के नाम बढ़ाता हूँ मैं आपको जो 2020 में मरे है सबसे पहले देखिए रिशी कपूर जी उसके बाद आपके जो इर्फान खान जी है वो भी आपके 2020 में मरे है ठीके 2021 में आपको याद रखने है जो दिलीप कुमार जी है वो 2021 में मरे है तो इनके नाम याद रखने है और एक आपको 2020 में फेमस नाम याद रखना है सुषान्त सिंग राजपुत इनका नाम भी आपको याद रखना है तो जो म्यूजिक डिरेक्टर मरे हैं 2020 में वो आपके हैं वाजिद दली ये भी आपको यादर रहना है अभी एक फेमस बिग बॉस विनर भी मरे थे सिधार शुकला ये 2021 मरे रहे है तो इनकी डेथ वगड़ा पूछ ली जाती है और बिचरेज पूछ ली जाती है अर्विंद केजरिवार पार्टी अर्विंद केज़िवार की पौलिटिकल पार्टी का 나म कया है तो आम आदमी पार्टी जाओ उनकी पौलिट्कल पार्टी का नाम है ये आपको याद रहना है तो यह थिए आज के तौप 30 कोशिंश आज इतना ही करते हैं तो अभी के फिला ली तना ही कल फिर मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ अब तक के लिए जाएंद आपके दिन शुब हो जाएंद